Good morning students. Welcome to our computer class. Students, today we are going to discuss about what is internet, what is web. Internet क्या होता है और वेब क्या होता है ये आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, as you all know these days everything is going online. ठीक है, सारा ऑनलाइन काम चल रहा है। वेब इंग्लिश में वेब को जब हम प्रोनाउंस करते हैं तो उसका हिंदी मीनिंग क्या बताया जाता है? हिंदी मीनिंग ये बोला जाता है ना, वेब मीन्स जाल। तो किस चीज़ का जाल होता है? बहुत सारे नेटवर्क्स होते हैं, बहुत सारे कनेक्शंस होते हैं, जिससे बहुत सारे वेब से मिलकर एक इंटरनेट कनेक्शन तैयार होता है। ठीक है, सारे आपस में कैसे कनेक्टेड होते हैं? वाया इंटरनेट। ठीक है, now today we will discuss about internet and web. ठीक है, तो सबसे पहले आज हम पढ़ने वाले हैं इंटरनेट होता क्या है। इंटरनेट सबसे बड़ा नेटवर्क है जो कनेक्ट करता है बहुत सारे नेटवर्क्स को पूरे वर्ल्ड में। ठीक है, इंटरनेट से क्या होता है, बहुत सारे नेटवर्क्स का कनेक्शन होता है। ठीक है, popular term for internet, internet के लिए एक टर्म यूज़ की गई है इंफॉर्मेशन हाईवे, कि इंफॉर्मेशन को पहुंचाने का एक ज़रिया, वो हाईवे, हाईवे होता है ना, जैसे रोड होता है, इसको हम बोलते हैं उस हाईवे पर जाना है, एक एक जगह से दूसरी जगह, सोर्स से डेस्टिनेशन अगर हमें जाना है तो हम क्या बोलते हैं कि इस हाईवे को हमें पास करना होगा। ठीक है, तो उसी तरीके से ये एक इन्फॉर्मेशन को पास करने का एक ज़रिया है internet. Rather than moving through geographical space, it moves your ideas through cyber space. पूरे स्पेस में मीन्स आपके इलेक्ट्रॉनिकली मूवमेंट करता है आइडियाज़ की और इंफॉर्मेशन की। Understand? After that, no one owns it, it has no formal management organisation, कोई इसको ख़रीद नहीं सकता है, कोई इसका फॉर्मल मैनेजमेंट, कोई इसका ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। It was developed by department of defence के डिपार्टमेंट ने इसको बनाया था। ठीक है, और इसमें कई बार क्या प्रॉब्लम आ जाती है, टेररिस्ट अटैक्स या वायरसेस वगैरह की प्रॉब्लम आप लोगों ने सुनी होगी। ठीक है, एक दूसरे का डेटा हैक हो जाता है, तो इसमें ये इस टाइप की प्रॉब्लम्स जो है वो आती रहती हैं। To access the internet and existing network pay a small registration fee. अगर हमें इंटरनेट को एक्सेस करना है तो हमें उसके लिए कुछ फ़ीस देनी होती है और कुछ प्रोटोकॉल्स को फॉलो करना होता है। प्रोटोकॉल्स होते हैं, कुछ रूल्स को फॉलो करना पड़ता है, right. After that uses of internet. अगर हम इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, as you all know everybody is using internet these days. ठीक है, तो आ, उसके क्या क्या फ़ायदे हैं? हम ईमेल मैसेज सेंड कर सकते हैं, ठीक है, हम कुछ भी अपलोड कर सकते हैं, हम कुछ भी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है बेटा, ये डिफरेंस समझिए अपलोड और डाउनलोड के बीच में। अपलोड करना क्या होता है? अपलोड करना होता है हमारा डाटा कंप्यूटर तक पहुंचाना, ठीक है, दूसरी जगह तक भेजना। और अगर हम दूसरी जगह से अपना डेटा लेते हैं तो उसको हम बोलते हैं डाउनलोड। अपलोड का एरो ऐसे होता है कि दूसरे को देना, डाउनलोड का एरो क्या होता है, ऐसे डाउन साइड।
ठीक है, फाइल्स को डाउनलोड करना अपने सिस्टम पर, सर्फिंग द वेब, ठीक है, और participate in discussion groups, group discussion करना, मेलिंग लिस्ट, न्यूज़ ग्रुप्स। आजकल आप सभी को पता है Zoom classes, these are going on, Zoom classes as you all know, ठीक है, जूम क्लासेस, गूगल मीट, ये सभी ऑनलाइन क्लासेस हैं। ये किससे ही, किसका फ़ायदा है, ये किसका बेनिफिट है, ये इंटरनेट का। Okay, after that what is web. अब वेब होता क्या है? The web, web means world wide web, ठीक है। ये किसने इसका ऑर्गेनाइज किया था? टिम बर्नर्स-ली ने, ठीक है। Consist of information in web pages. World wide web में बहुत सारे वेब पेजेस होते हैं, जैसे आपने फेसबुक अकाउंट ओपन किया, आपने व्हाट्सएप ओपन किया, उसमें जो इतने अट्रैक्टिव पेजेस होते हैं उनको वेब पेजेस बोला जाता है बच्चे, ठीक है, जिसके अंदर टेक्स्ट भी होता है, ग्राफिक इमेजेस वगैरह भी होती हैं, लिंक्स भी होते हैं, ठीक है। ये सारा क्या होता है, वेब पेजेस के अंदर ये काम किया होता है। अब ये जैसे अब मैं आपको टीच कर रही हूँ, ये भी तो एक तरह का वेब पेज है, मीन्स इसमें मैं ये मार्कर्स भी यूज़ कर रही हूँ, इसमें सिंबल्स भी आए हुए हैं, दीज आर द सिंबल्स, ठीक है। अगर हम यहाँ पर कोई पिक्चर लगाना चाहें, पिक्चर को भी इंसर्ट कर सकते हैं, right. A collection of linked web pages that has a common theme और focus is called website. बहुत सारे वेब पेजेस से मिलकर एक वेबसाइट बनती है, ठीक है। अगर लाइक फेसबुक है, फेसबुक ऐसा तो नहीं है सिर्फ एक सिंगल पेज से बनी हुई हो, बहुत सारे पेजेस से मिलकर एक फेसबुक बनी है। या फिर हम किसी वेबसाइट की अगर बात करते हैं, लाइक हमारी स्कूल की ही वेबसाइट हम ले लेते हैं, ठीक है, HSPS रेवाड़ी की जो वेबसाइट है, ठीक है, उसमें बहुत सारे पेजेस मिलेंगे आपको जो एक दूसरे से लिंक्ड होंगे। एक पेज को ओपन करेंगे, उसमें लिंक मिलेगा दूसरे पेज का, उस पर क्लिक करेंगे, फिर दूसरा पेज ओपन होगा, ऐसे आपस में पेजेस लिंक होंगे। लाइक ऐसे लिखा आता है ना कई बार वन टू थ्री फोर, ऐसे फर्स्ट पे क्लिक करते हैं, फिर सेकंड पे करते हैं, सेकंड ओपन हो जाता है, दीज, ठीक है। और सबसे पहला जो पेज होता है इसमें, दिस फर्स्ट पेज, उसको क्या बोला जाता है बच्चे? होम पेज, ठीक है। ये हमेशा आपको लर्न करके रखना है, याद करके रखना है कि फर्स्ट पेज को क्या बोला जाता है, होम पेज बोला जाता है। How to access the internet, internet को पे काम कैसे कर सकते हैं? जो भी स्कूल्स हैं, ठीक है, वो डायरेक्ट एक्सेस लेते हैं इंटरनेट का। जैसे इंटरनेट प्रोवाइडर्स हैं, जैसे कुछ केबल प्रोवाइडर्स होते हैं, ऑपरेटर्स होते हैं, वहाँ से वायर्स का कनेक्शन स्कूल तक प्रोवाइड किया जाता है। अगर वायर्स के थ्रू लेते हैं तो, अगर वायरलेस लेना है तो एक राउटर, एक डिवाइस होती है, वो लगानी पड़ती है, ठीक है। स्टूडेंट जो हैं एक्सेस करते हैं लोकल एरिया नेटवर्क और through their own personal computer. हम अपने कंप्यूटर पे काम कर रहे होते हैं, वहाँ पर इंटरनेट कनेक्शन कैसे आता है, क्या कभी किसी ने सोचा है?
Like in our computer lab, you know from where does that internet connection comes? Yes, there is a broadband connection in our computer lab. ठीक है, वहाँ पर एक वायर मिलेगी जिस भी पीसी पे आप लगाओगे तो उसमें बहुत ही अच्छा कनेक्शन आपको मिलेगा। Another way to access the internet is through internet service provider. Internet service providers होते हैं, वो भी हमें इंटरनेट का एक्सेस प्रोवाइड करते हैं। After that how to access the internet, fees you know कि फ़ीस हमें पे करनी पड़ती है उसके लिए। ठीक है, इस तरीके से हम इंटरनेट को एक्सेस कर सकते हैं। After that internet service provider होता क्या है, लाइक प्रोडिगी है, these are in very detail. ठीक है, आपको इतना करने की अभी ज़रूरत नहीं है, नेक्स्ट क्लास में आपको बताया जाएगा internet service provider and all. After that next one is how to access the web. हम एक्सेस कैसे करते हैं। ठीक है, सबसे पहले आप याद रखना, जब भी आपको इंटरनेट कनेक्शन, इंटरनेट अगर आपको चलाना है अपने सिस्टम में या अपने फ़ोन में, उसमें ब्राउज़र ज़रूर होना चाहिए। ठीक है, वेब ब्राउज़र, ब्राउज़र क्या होता है, या तो नेटस्केप नेविगेटर है, इंटरनेट एक्सप्लोरर है, गूगल क्रोम है, जिस पे हम कुछ ना कुछ सर्च कर सकते हैं, ब्राउज़ कर सकते हैं, वहाँ से हम इंफॉर्मेशन को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, वो वेब ब्राउज़र्स होते हैं, वो स्पेशल प्रोग्राम्स होते हैं, उनके नेम दिए गए हैं। ठीक है, इनके बिना हम इंटरनेट नहीं चला सकते हैं अपने सिस्टम पर भी, अपने फ़ोन पर भी। फ़ोन में भी गूगल क्रोम होना ज़रूरी होता है, कोई भी एक ब्राउज़र आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, आप वहाँ से ओपन कर सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपनी फाइल्स को थ्रू these web browsers. ठीक है, तो हमेशा याद रखना, इंफॉर्मेशन को एक्सेस करने के लिए सबसे मेन जो चीज़ है वो क्या है, एक तो इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए और सेकंड ब्राउज़र्स होने चाहिए। After that client server structure, client हम होते हैं और सर्वर जहाँ से हम इंफॉर्मेशन को लेते हैं। लाइक like, हमने ब्राउज़र पर लिखा, हमें इंफॉर्मेशन चाहिए है of the pictures of webcam. ठीक है, तो बहुत सारी पिक्चर्स ओपन हो जाती है वेबकैम की। तो हम तो क्लाइंट हैं जो रिक्वेस्ट कर रहे हैं, सर्वर वो है जो हमें रिस्पॉन्स दे रहा है, और ये रिस्पॉन्स का बीच का इनका कौन सा ज़रिया है, वेब ब्राउज़र है बेटा। ठीक है, after that hyper text markup language, ये जितने भी वेब पेजेस जो हमारे बने हुए होते हैं, जैसे फेसबुक है, जो हमें नहीं पता कि कैसे वो डिज़ाइन हुए हैं, मीन्स हम किस लैंग्वेज में लिखेंगे जब वो पेजेस बने हैं, तो वो लैंग्वेज सबसे पहले डिज़ाइनिंग हुई थी हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज की वेब पेजेस को डिज़ाइन करने के लिए। ठीक है, इसके ये डिटेल में हम करेंगे ये वाला chapter hyper text markup language. अभी आप सिर्फ फुल फॉर्म लर्न करें, एच टी एम एल की फुल फॉर्म होती है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, और आप ये याद रखें कि ये वेब पेजेस को की डिज़ाइनिंग में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। इसका एक पूरा चैप्टर है, will discuss later on.
After that IP address, आपने नोट किया होगा जब भी आप कुछ ओपन करते हैं तो वहाँ पर लिखा आता है H T T P like this, like this, ठीक है, इस टाइप से आता है ना। उसके बाद यहाँ पर कोई भी एड्रेस होता है तो ठीक है, हर एक सिस्टम को प्रोवाइड किया जाता है उसकी यूनिक आइडेंटिफिकेशन के लिए एक एड्रेस, उसको आईपी एड्रेस बोला जाता है, right. After that IP address के बाद डोमेन नेम, बेटा domain name DNS, domain name system, ठीक है, फुल फॉर्म लर्न करनी है। DNS means domain name system. अब डोमेन नेम सिस्टम होता क्या है, आपने देखा होगा W W W dot Google dot com, dot के बाद ये जो भी लगा हुआ होता है ना, ये क्या होता है, ये होता है हमारा domain name. Dot in, dot com in India, com means commercial purpose, dot U K United Kingdom, इस टाइप से लिखा मिलता है, ठीक है। आफ्टर that domain name के बाद आता है यूआरएल, ठीक है, हमारे पास है यूआरएल। यूआरएल की फुल फॉर्म क्या होती है बेटा, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, जो हमें एड्रेस बताता है। हम ब्राउज़र में लिख देते हैं कि हमें ये ये चीज़ चाहिए है, ठीक है, सर्च करते हैं ब्राउज़र में, गूगल क्रोम में, फिर उसका एड्रेस हमें कहाँ से पता लगता है, यूआरएल के थ्रू, ठीक है। यूआरएल क्या बताता है हमें, address of that web page where we want to jump, where we want to browse something, from where we get some information. This is known as, the address is known as uniform resource locator, that address. Okay, now after that, sorry, after that there is a structure of uniform resource locator, ठीक है स्टूडेंट्स, ये एक स्ट्रक्चर है, ये बताया गया है, ये बहुत ही ध्यान से आपको देखना है। एच टी टी पी की फुल फॉर्म क्या होती है, जो स्टार्टिंग में लिखा होता है, hyper text transfer protocol. W W W dot Chicago symphony dot O R G, ये इस टाइप से लिखा आता है। ये एच टी टी पी होता है एक प्रोटोकॉल। ये सारा क्या होता है, मैंने बताया था डोमेन नेम क्या होता है, डॉट ओ आर जी। और ये जो सारा है ये क्या है, एक पाथ नेम है, ये एड्रेस है, this is known as U R L, ठीक है बेटा। H T T P hyper text transfer protocol, ये एक ऐसा प्रोटोकॉल है जो हमें इंटरनेट से फाइल्स वगैरह एक्सेस करने के काम आता है, ठीक है। अब उसके बाद कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, how to find information on the web. Web पे हम इंफॉर्मेशन कहाँ से लेते हैं, एग्जाम्पल्स याहू से लेते हैं, अल्टा विस्टा से लेते हैं, ये बहुत सारी साइट्स हैं, W W Yahoo dot com, W W W dot Excite dot com, ये जो डॉट कॉम ये सब हैं डोमेन नेम्स हैं, ठीक है। यहाँ पर कई बार डॉट इन मिलेगा, डॉट ओ आर जी मिलेगा, डिफरेंट डिफरेंट मिलेंगे, ठीक है।
And after that you can navigate on any of the web page. आप किसी भी वेब पेज पर जा सकते हैं। आज के लिए इतना ही काफ़ी है स्टूडेंट्स। आज आप इतना स्टडी करेंगे, नेक्स्ट टाइम हम आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस ट्राई करते हैं देने की, ठीक है। And we will discuss further on the same topic internet, ठीक है। नेक्स्ट टाइम फिर से हम इंटरनेट को डिस्कस करने वाले हैं। I hope you understand these topics well, ठीक है। हम आपको रिकैपिचुलेशन दे देते हैं। हमने आज पढ़ा है कि इंटरनेट होता क्या है, वेब क्या होता है, ठीक है, और डोमेन नेम क्या होता है, यूआरएल क्या होता है, एचटीटीपी क्या होता है, क्लाइंट सर्वर क्या होता है, अपलोड कैसे करते हैं, डाउनलोड कैसे करते हैं, वेब पेजेस क्या होते हैं, वेब पेजेस से मिलके एक वेबसाइट बनती है, और एचटीएमएल क्या होती है, वो एक लैंग्वेज होती है जिससे हम वेब पेजेस को डिज़ाइन करते हैं। ये सारा आज हमने पढ़ा है, ठीक है। इस सबको आपको अच्छे से रीड करना है, स्टडी करना है और प्रैक्टिकल भी करके ट्राई करना है। Thank you students, thanks a lot.